वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण एक फरवरी को वित्त वर्ष 2021-22 का केंद्रीय बजट पेश करेंगी। वो ऐसे समय में ये बजट पेश करने जा रही हैं जब पिछले करीब दो महीने से पंजाब और हरियाणा के किसान नए कृषि कानूनों को लेकर विरोध कर रहे हैं। ऐसे में सबकी निगाहें इस बात पर लगी होंगी कि सरकार किसानों को लेकर बजट में किस तरह के प्रावधान करती है।
विशेष रूप से इस बजट से किसानों को उम्मीद है कि ढांचागत निवेश बढ़े और सरकार इसमें निवेश को बढ़ाएगी और इस पर ज़्यादा ध्यान देगी, जैसे कि सिंचाई, प्रसंस्करण, वेयर हाउस और लॉजिस्टिक यानी ट्रांसपोर्टेशन, कोल्ड चेन आदि इन पर, और विशेषकर नई तकनीकियों पर, और अपने टैक्स का जो इसका स्ट्रक्चर है गवर्नमेंट का, उसमें नई तकनीकियों पर और जी जो ट्रैक्टर के ट्रैक्टर जैसे हैं, जैसे कृषि यंत्र हैं, उन कृषि यंत्रों पर जीएसटी घटाएगी, नई तकनीक पर जीएसटी घटाएगी, टैक्स छूट देगी। इस तरह से हमें उम्मीद है कि सरकार विशेष रूप से जैविक खेती को बढ़ावा देगी।
किसानों की योजनाओं में फंड का इजाफा होने की उम्मीद। कयास लगाए जा रहे हैं कि नए कृषि कानूनों को लेकर हो रहे विरोध को देखते हुए सरकार किसानों के हितों को ध्यान में रखते हुए कुछ उपायों की घोषणा कर सकती है। सरकार ने 2022 तक किसानों की आय को दोगुना करने का लक्ष्य रखा है। कृषि विशेषज्ञों का मानना है कि सरकार का कृषि और इससे जुड़े सेक्टर पर फोकस बने रहने की उम्मीद है। इसके अलावा ग्रामीण क्षेत्र की बुनियादी ढांचे से जुड़ी तमाम योजनाओं के लिए अतिरिक्त फंड के आवंटन से भी कृषि क्षेत्र की तस्वीर में बदलाव देखने को मिल सकता है। बढ़ सकती है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि की राशि। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण का यह तीसरा बजट है। ऐसे में किसानों को उनसे ज्यादा उम्मीदें हैं। किसान इस आस में है कि कोरोना महामारी के बाद वित्त मंत्री कृषि क्षेत्र के लिए कुछ खास ऐलान करेंगी। PM Kisan Samman Nidhi Yojana की रकम को लेकर चल रही मीडिया रिपोर्ट की माने तो इसमें इजाफा भी हो सकता है। अभी इस स्कीम के तहत किसानों को सालाना छह हजार रुपए मिलते हैं। किसानों की उम्मीद है कि सरकार प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि में बढ़ोतरी कर सकती है। बढ़ सकता है कृषि क्षेत्र के लिए कर्ज का लक्ष्य। केंद्र सरकार हर साल कृषि क्षेत्र के लिए कर्ज का लक्ष्य बढ़ाती रही है। ऐसे में इस बार भी 2021-22 के लिए इस लक्ष्य को बढ़ाकर 19 लाख करोड़ रुपए तक किया जा सकता है। दरअसल कृषि उत्पादन बढ़ाने के लिए कर्ज जरूरी है। संस्थागत स्रोतों से कर्ज आसानी से मिलने पर किसानों को महाजनों और सूदखोर से कर्ज लेने की जरूरत नहीं पड़ती। इससे उन्हें ज्यादा ब्याज भी नहीं चुकाने पड़ता। ऐसे में किसानों को उम्मीद है कि सरकार कृषि कर्ज का लक्ष्य बढ़ा सकती है।
इस बार के बजट को लेकर क्या कहते हैं कृषि विशेषज्ञ?
विनम्र सुझाव देना चाहूँगा कि सरकार अगर आने वाली पीढ़ियों के स्वास्थ्य की चिंता करना चाहती है, ज़मीन की चिंता करनी चाहती है और ग्लोबल मार्केट में चाहती है कि किसानों को वहाँ से भी, उस बाज़ार से भी वाजिब लाभ का हिस्सा मिल पाए, तो जैविक खेती को बढ़ावा देना पड़ेगा और बजट आवंटन में उस पर पूरा ध्यान देना होगा।
कृषि जीडीपी में किसानों की हिस्सेदारी बढ़ रही है और किसानों की आय के लिए ये क्षेत्र बड़े स्रोत के रूप में उभर रहे हैं। ऐसे में किसानों को भी उम्मीद है कि इन क्षेत्रों में भी बजटीय प्रावधानों में महत्व मिल सकता है। Team local vocal.
हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें।